Hello and welcome back to all dear students, welcome to career planet. तो बच्चों पिछली क्लास में उपसहसंयोजक यौगिक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड या कोऑर्डिनेट कंपाउंड के लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस किया था वर्नर थियरी, वर्नर सिद्धांत, संकुल यौगिकों से महत्व संबंधित महत्वपूर्ण सिद्धांत। Like first theory we have Werner theory, वो हमने डिस्कस कर ली थी। ठीक है, नाउ आज हम क्या डिस्कस करने वाले, तो आज हम पढ़ने वाले संयोजकता बंध सिद्धांत, Valence bond theory, VBT. VBT valence bond theory, संयोजकता बंध सिद्धांत। बार बार शॉर्ट में अगर मैं वीबीटी बोल दूं तो आपको समझना है, ठीक है, संयोजकता बंध सिद्धांत के बारे में बात चल रही। ठीक है, पिछली बार हमने देखा था वर्नर थियरी में वर्नर ने एग्जैक्ट कलर वगैरह के बारे में कुछ नहीं बताया था, है ना। फिर वर्नर ने कहा था कि अगर एक ही कॉम्प्लेक्स है, एक ही संकुल है, मेटल है और मैं लीगेंड बदल दूं तो रंग बदल जाता है, तो उसकी रीज़न नहीं दिया था, वजह ही नहीं बताई थी। फिर हमने कहा था मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ वगैरह को भी ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन नहीं करा था। फिर एग्जैक्टली हमें नहीं पता चल रहा कि धातु वही है, है ना। अब लीगेंड में चेंज कर रही हूँ तो कभी ज्योमेट्री ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल हो जाती है, कभी स्क्वायर प्लेनर हो जाती है, तो वो भी प्रॉपर तरीके से हमें नहीं एक्सप्लेन हो रहा था। ठीक है, उसने बता दिया इसकी टेट्राहेड्रल होगी, इसकी स्क्वायर प्लेनर होगी, क्यों होगी, कैसे होगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं। तो कुछ सवालों के जवाब आज हमें वीबीटी से मिल जाएंगे, फिर ये भी कुछ सवाल छोड़ जाएगी जो हम सीएफटी से देखेंगे, है ना। सीएफटी हमें समझा देगी कि हाँ चलो वीबीटी ने ये नहीं समझा, इसका जवाब तो ये है, ये नहीं समझा तो उसका जवाब ये है। तो वन बाय वन हम आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Valence bond theory. ये आपको प्रॉपर ज्योमेट्री के बारे में बता देगी, ज्यामिति के बारे में बता देगी, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज चुंबकीय गुणों की भी व्याख्या कर देगी, भाई अनुचुंबकीय है कि प्रतिचुंबकीय है, ठीक है, वो आपको एक्सप्लेन कर देगी। ठीक है, तो आज डिस्कस करते हैं बच्चों Valence bond theory यानी कि वीबीटी। ठीक है भाई, कहाँ गया वीबीटी हमारा, ये रहा। <clears throat> तो Valence bond theory, तो बच्चों सबसे पहले ये सिद्धांत जो है आपको संकुल की ज्योमेट्री और किसके बारे में बताएगा, तो हम कहेंगे चुंबकीय गुणों की व्याख्या करेगा। वीबीटी प्रपोज्ड बाय, ये सिद्धांत प्रतिपादित किसने किया था, तो बच्चों ये सिद्धांत दिया था पॉलिंग। Valence bond theory से हमेशा एक नाम जुड़ा हुआ मिलेगा आपको, लीनियस पॉलिंग, यानी पॉलिंग द्वारा दिया गया था। ठीक है, वीबीटी प्रपोज्ड बाय पॉलिंग। सबसे पहले इंपॉर्टेंस बता दो, वीबीटी का महत्व बता दो, तो हम कहेंगे भाई दो सवालों के जवाब तो मिले, कौन कौन से सवाल के जवाब मिले, तो बच्चे पहला है ज्योमेट्री और दूसरा क्या है, तो हम कहेंगे मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज। अब बच्चों वीबीटी पूरी की पूरी हाइब्रिडाइजेशन पे बेस्ड है, संकरण, संकरण पता चल जाएगा तो ज्यामिति पता चल जाएगी, ज्यामिति पता चल जाएगी तो चलो काफी सारे टेंशन खत्म। अब वीबीटी के कुछ पोस्टुलेट्स पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब आपको ध्यान रखना है, अगर आप Board Exams दे रहे हैं तो आपसे ये नहीं पूछेगा कि वीबीटी की धारणाओं को समझो, नहीं, छोटे छोटे पॉइंट्स निकाल के उस पर सवाल पूछ सकता है। यूँ नहीं कहेगा लो पूरी की पूरी सात पॉइंट आठ पॉइंट लिख दो, कभी भी नहीं। तो आपको इतना टेंशन नहीं लेना। जनरली बच्चों को Chemistry में बहुत डर लगता है कि अरे वीबीटी आ गया तो क्या करूँगा, तो सारा कौन याद कर, तो क्यों याद करना है, सिर्फ पता होना चाहिए कि वीबीटी के पॉइंट्स क्या क्या है। मैं तुमसे पूछूँ भी देखो वीबीटी ने ऐसा कहा सही कि गलत, तो तुम्हें इतना पता होना चाहिए कि हाँ वीबीटी ने ये बोला था। तुम्हें बोल के नहीं बताना कि वीबीटी ने क्या बोला था, नहीं, इतना कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो पॉइंट्स नहीं लिखने, लेकिन पॉइंट्स काम आएँगे हमें Questions करने, तो वो Questions आपको करने हैं और बिल्कुल सिंपल है, आराम से हो जाएँगे, बिल्कुल ईजीली हो जाएँगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं वीबीटी के पॉइंट्स को। तो बच्चों वीबीटी का मानना है, पहले मैं बोलती हूँ फिर इधर देख लेंगे, ठीक है। तो वीबीटी का मानना है कि एक संकुल है, बीच में है सेंट्रल मेटल एटम, केंद्रीय धातु परमाणु, और चारों तरफ क्या है तो हम कहेंगे लीगेंड। वीबीटी ने क्या बताया, तो शुरू से पढ़ रहे हैं, डे वन से पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वीबीटी कहता है कि किसी भी संकुल में केंद्रीय धातु परमाणु सबसे पहले अपनी ऑक्सीकरण अवस्था के अनुसार इलेक्ट्रॉन त्यागता है। According to valence bond theory, central metal atom loses its electron according to its oxidation state. जितनी इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट, अभी ऑक्सीकरण अवस्था दो तो दो इलेक्ट्रॉन छोड़ियो, है ना, चार तो चार छोड़ दो, छह तो छह छोड़ दो, जितनी ऑक्सीकरण अवस्था है उतने इलेक्ट्रॉन छोड़ दो। अब इलेक्ट्रॉन छोड़ते ही कक्ष खाली हो जाएँगे, खाली चाहिए क्योंकि आ रहा है लीगेंड, लीगेंड मतलब लोन पेयर डोनेट करने, ठीक है। मतलब घर में मेहमान आ रहे हैं तो क्या करेंगे, रूम को एडजस्ट करना है, और रूम तो है जितने ही है, है ना। तो हम क्या करते हैं, घर के ही लोग ज़्यादा है तो एडजस्ट हो जाते हैं, भाई दो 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 एडजस्ट हो जाओ, और मेहमान आ रहे हैं तो भाई तीन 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 एडजस्ट हो जाओ, जगह तो बनानी पड़ेगी ना। सिमिलरली किसी कॉम्प्लेक्स के अंदर सेंट्रल मेटल एटम, उसको लग रहा है अच्छा लीगेंड आने वाले, तो फटाफट ऑक्सीकरण अवस्था देख लेते हैं, अच्छा तीन तो तीन छोड़ो, तीन इलेक्ट्रॉन छुड़वा दो, और जितने लीगेंड आ रहे हैं, जितनी उपसहसंयोजक बंध बनने के चांसेस है, उतने ऑर्बिटल खाली करवाएगा। संकरण में वही कक्षक जो कि रिक्त हुए वो भाग लेंगे। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया वीबीटी पूरा का पूरा हाइब्रिडाइजेशन पे बेस्ड है। कभी भी वीबीटी पढ़ोगे तो वीबीटी का मानना है कि भाई एक ही प्रकार का बंध होता है और वो होता है सहसंयोजक। तो आप जब वीबीटी पढ़ रहे हो तो आपको मान के चलना है कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड जो है वो मेटल और लीगेंड के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड, मतलब है उपसहसंयोजक लेकिन वो प्रकार तो सहसंयोजक का ही। तो वीबीटी का मानना है कि भाई कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। तो अब कोई दान करने आ रहा है तो लीगेंड क्या करेगा, दान करेगा, तो आप क्या करोगे, कक्षक खाली कराओगे, ठीक है। बस तो यही चीज वीबीटी का पहला पॉइंट बना रही बच्चों। इस सिद्धांत के अनुसार किसी संकुल में केंद्रीय धातु परमाणु सबसे पहले अपनी ऑक्सीकरण अवस्था के अनुसार इलेक्ट्रॉन्स, एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, है ना, इलेक्ट्रॉन्स त्यागता है, ठीक है। और लीगेंड संख्या के अनुसार क्या करता है, वेकेंट ऑर्बिटल अवेलेबल करवाता है, रिक्त कक्षक उपलब्ध कराता है, ठीक है। अब मुझे बताओ कि चलो रिक्त कक्षक तो उपलब्ध हो गए, है ना, रिक्त कक्षक से संकुल में धातु के संकरण तथा ज्यामिति का निर्धारण होता है।
अब ये कैसे? तो बच्चे मान लो कि मेरे पास दो लीगेंड है, है ना, तो दो लीगेंड है तो संकरण में क्या होगा, दो कक्षक भाग लेंगे। फिलहाल मैं सारे लीगेंड जो है ना वो मोनोडेंटेट, एक दंतुक मान के अपने आंसर दे रही हूँ, ठीक है। तो बच्चे अगर लीगेंड दो है तो संकरण में दो कक्षक भाग लेंगे। अब दो ही कक्षक भाग लेंगे तो पहला एस दूसरा पी, तो मैं कहूँगी अच्छा दो लीगेंड है तो संकरण तो एस पी रखो और ज्योमेट्री तो दो ही आएंगे तो सीधे सीधे एक लाइन में, तो ज्योमेट्री हो जाएगी लीनियर ज्योमेट्री यानी कि रेखीय ज्यामिति, ठीक है। पहला पॉइंट क्लियर। मान लो तीन लीगेंड आ गए और मैं लीगेंड एक दंतुक मान के चल रही हूँ, ठीक है, तो तीन एक दंतुक लीगेंड आ गए, मोनोडेंटेट लीगेंड आ गए, मतलब तीन जने लोन पेयर डोनेट कर रहे हैं। तो बच्चे अगर तीन जने लोन पेयर डोनेट कर रहे हैं तो हाइब्रिडाइजेशन संकरण में तीन कक्षक भाग लेंगे। तो तीन कौन से, तो पहला एस, फिर पी, फिर पी। अब ऐसा क्यों? तो भाई रूल यही है ना, पहला वन एस, फिर टू एस, फिर टू पी, फिर three S, three P, three D, तो जो है उन्हीं को तो लूंगी ना, ऐसे तो बाद में पी आएगा, है ना। तो हम कहेंगे एक एस और दो पी, तो बच्चे संकरण हुआ एस पी टू, ठीक है। अब एस पी टू में ज्योमेट्री क्या होती है, तो हम कहेंगे अच्छा एस पी टू में ज्योमेट्री तीन जने हैं, तो तीन जना मतलब पंखा, पंखा कैसे, तो पंखे में जो सर्कल है, गोला है वो बीच में है ना, एक विंग तुम्हारी तरफ, एक विंग इधर, एक विंग इधर, बोलो त्रिकोण नहीं बना, त्रिकोणीय और समतलीय, क्योंकि तीनों पर, पंखे के तीनों पर, तीनों विंग्स क्या होते हैं, एक ही प्लेन में होते हैं, तो मैं कहूंगी त्रिकोणीय समतलीय, ठीक है। तो अगर संकरण में तीन कक्षक भाग लेंगे, है ना, तीन कक्षक <clears throat> भाग लेंगे तो संकरण एस पी टू माना जाएगा और ज्योमेट्री ट्राइगोनल कोप्लेनर। लेकिन लीगेंड चार है तो मेरे पास दो पॉसिबिलिटी है, दो संभावना है, या तो संकरण होता है एस पी थ्री और या संकरण होता है डी एस पी टू। अगर एस पी थ्री संकरण है, क्योंकि एक एस और तीन पी, अगर संकरण एस पी थ्री है तो, तो बच्चे टेट्राहेड्रल चतुष्फलकीय ज्यामिति होगी। बोलो अगर संकरण एस पी थ्री है तो ज्योमेट्री होगी टेट्राहेड्रल चतुष्फलकीय, और अगर डी एस पी टू है, एक डी एक एस दो पी, तो हम कहेंगे अच्छा भाग तो अभी भी चार ले रहे, लेकिन डी इन्वॉल्व होते ही आपका चतुष्फलक गए, अब बनेगा वर्गाकार समतलीय वर्ग, तुम्हारी कॉपी या किताब जैसा, है ना। तो हम कहेंगे अच्छा स्क्वायर बनेगा भाई, वर्गाकार समतलीय ज्यामिति, ठीक है, चलो मान लेते हैं वर्गाकार समतलीय ज्यामिति, ठीक है। अब अगर लिगेंड संख्या पांच हो जाती तो, तो देख लेते हैं भाई बच्चों, अगर लिगेंड संख्या हमारे पास पांच हो जाए तो हम क्या करेंगे, तो हम कहेंगे अगर लिगेंड संख्या पाँच हो जाए तब भी दो पॉसिबिलिटी है, संकरण या तो होगा एस पी थ्री डी या होगा डी एस पी थ्री। अब तो लगा एक ही तो बात है, डी आगे लिखो पीछे लिखो, तो एक बात नहीं है। अब ध्यान से सुनना मेरी बात है ना, एक बार वापस समझाऊँगी बाद में जब आएगा, लेकिन अभी सुनो। Three S three P three D, ठीक है, थ्री एस पढ़ा है, थ्री पी पढ़ा है, थ्री डी पढ़ा है, है ना। और मैं कह रही हूँ भाई पाँच लिगेंड है पाँच, तो पहला तो एस लिया, थ्री एस पढ़ा है, फिर तीन पी लिया, तो हम कहेंगे एस पी थ्री हो गया। और एक और चाहिए ना खाली, तो हम कहेंगे अच्छा एक थ्री डी से एक डी ले लो, तो एक एस तीन पी और एक डी, तो एस पी थ्री डी हो गया। लेकिन बाई चांस थ्री एस तुम्हारा भरा हुआ है, थ्री पी भी भरा हुआ है और थ्री डी भी भरा हुआ है, खाली एक छोटी सी जगह बच रही है, एक ऑर्बिटल बच रहा है, तो और बाकी फोर एस है फोर पी, बाहर तो होता ही है ना, थ्री डी है तो फोर एस होगा फोर पी होगा। अब मैं कह रही हूँ पाँच लिगेंड आए, तो तुम कहोगे अच्छा मैं फोर एस का एस ले लेता हूँ और पी ले लेता हूँ, तो मैं बाहर क्यों जाऊँ, अंदर का डी खाली पड़ा है ना, थ्री डी अगर खाली है तो और बाकी थ्री एस थ्री भी भरा हुआ है, एक डी खाली मिल रहा है, है ना, तो हम क्या कहेंगे चलो एक तो ले लो, फिर फोर एस ले लो, फिर फोर पी ले लो। मतलब अगर ट्रेन का एक डिब्बा है उसमें तुम्हें पूरा एक कंपार्टमेंट मिल गया, जितनी सीटें होती है आई थिंक कितनी आठ सीटें होती है, है ना, तो वो पूरा कंपार्टमेंट तुम्हें मिल गया और तुम्हें नौ सीटें देनी, नौ सीटें चाहिए, तो तुमको आठ तो मेरे को ये मिल गया। अब तुम्हारी चॉइस क्या रहेगी कि पिछला वाला जो है, है ना, जस्ट कनेक्टेड जो है उससे मैं एक सीट ले लूँ, या फिर मैं डिब्बा ही चेंज कर दूँ और अगले डिब्बे में जाके जाऊँ। तो हम कहेंगे ऐसा क्यों करना, अगले में क्यों जाना, है ना, पिछले में एक खाली पड़ी तो उसको ले लेते। सिमिलरली फोर एस हो गया, फोर पी हो गया, तो तुम्हें लगा four S four P four D उसी घर का है, लेकिन अगर अंदर एक खाली पड़ा है तो बाहर का क्यों लेना है। और वो भी डिपेंड करेगा नेचर पे, नेचर ऑफ लिगेंड पे। तुम्हारे पास चॉइसेस रहेंगी कि मुझे डी अंदर का लेना है कि मुझे डी बाहर का लेना है, वो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये कि वीबीटी तो ये समझा ही नहीं कि एस पी थ्री करना है कि डी एस पी टू करना है, ये तो प्रॉब्लम है। लेकिन मैं आपको एक ट्रिक दे दूँगी, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि अच्छा मुझे एस पी थ्री करना है कि डी एस पी टू करना है, ठीक है। तो बच्चे वहाँ तो वो क्लियर। अब similarly S P three D करना है कि डी एस पी थ्री करना है, डी बाहर वाला लेना है कि डी अंदर वाला लेना है, वीबीटी ने ये नहीं समझाया। लेकिन चलो फिलहाल मुझे ज्योमेट्री लिखनी है तो मैं कहूँगी पाँच में तो ज्योमेट्री फिक्स है ना, और पाँच की ज्योमेट्री क्या होती है, तो मैं कहूँगी पंखा बना लो त्रिकोणीय। अब पंखे में तो एक ही प्लेन है ऊपर, एक ही पिरामिड है, प्लेन तो क्या पिरामिड है, एक डंडी ऊपर है, तो पंखा ले लो और एक डंडी ऊपर और उससे जैसे नीचे एक डंडी और बीच में वो घूम रहा है, ठीक है। तो त्रिकोणीय above the plane below the plane को हम बोलेंगे पिरामिड। तो बच्चे ज्योमेट्री हो जाएगी ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, ठीक है। और इसमें तो इसमें भी सेम है बच्चे, त्रिकोणीय द्विपिरामिडीय, यहाँ कोई टेंशन ही नहीं, बस टेंशन वही थी और वो रहेगी। वो बेचारा वर्नर भी बोल बोल के थक गया कि ये तो पता नहीं। अब यहाँ पे भी हम देखते हैं, चलो सिमिलरली बच्चों अगर आपके पास छः लीगेंड है, है ना, तब भी आपका संकरण या तो S P three D two रहेगा या D two S P three रहेगा। अब डी बाहर वाला लेना है कि डी अंदर वाला, वो हम देखेंगे। फिलहाल हम अपना पॉइंट क्लियर कर रहे हैं, हम अपनी बात रख रहे हैं कि भाई ठीक है, छह लीगेंड है तो ज्यामिति जो होगी वो अष्टफलकीय होगी। अब लीगेंड हम देख लेंगे छह है, ज्यामिति अष्टफलकीय होगी। अब संकरण में कौन से कक्षक भाग ले रहे हैं वो हम दिमाग लगा लेंगे, और भी हमारे पास तरीके हैं, जुगाड़ है, ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर। अब वीबीटी क्या कहता है जो आपको पहले से पता है, वीबीटी कह रहा है कि अगर तुम्हारे पास डी, अच्छा आपको पता नहीं है, <laughs> मुझे बताना है, अगर तुम्हारे पास डी अंदर वाला है, अंदर वाला समझे मतलब तुम्हारे फोर एस फोर पी है और तुम डी अंदर वाला ले रहे हो, थ्री डी ले रहे हो, तो तुम्हारा जो संकुल होगा उसे कुछ नाम देना पड़ेगा। यदि संकरण में एन माइनस वन डी कक्षक भाग ले रहा है, मतलब समझे भाई मैं ये थ्री डी था है ना, और थ्री डी में मैं कहूँ कि भाई देखो मेरे तो क्या है कि ये तो भरा हुआ है, ये भरा हुआ है, ये भी फिल्ड है, ये भी है, ये खाली पड़ा है, और ये फोर एस है और ये फोर पी है। तो तुम कहोगे अच्छा पांच कक्षक चाहिए तो मैं क्या करता हूँ, मैं डी तो ये भी उठा लेता हूँ, क्या करूँ, ये उठा लेता हूँ, तो डी तुमने अंदर वाला उठा लिया। तो बच्चे मतलब एन माइनस वन समझे कि अगर ये चार है तो ये तीन है, अगर ये एन है तो ये एन माइनस वन नहीं है क्या बोलो, अगर एस और पी चार है तो डी तो तुम्हारा थ्री है, तो एस और पी अगर एन है तो डी तुम्हारा क्या है, एन माइनस वन है। तो यदि संकरण में एन माइनस वन डी कक्षक भाग लेता है तो इसे, तो इसे कहते हैं आंतरिक कक्षक संकुल, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, आंतरिक कक्षक संकुल, या तो बच्चे इसको कहते हैं लो स्पिन, निम्न चक्रण संकुल, ठीक है, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, निम्न चक्रण संकुल, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, या फिर बच्चे चक्रण युग्मित संकुल, स्पिन पेयर्ड कॉम्प्लेक्स, चक्रण युग्मित संकुल कहते हैं। लो स्पिन, इनर ऑर्बिटल या स्पिन पेयर्ड कॉम्प्लेक्स, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर क्या हुआ, मान लो बाहर वाला आ जाता, फोर एस फोर पी और फोर डी है ना, देखो यहाँ तुमने डी अंदर का लिया है ना बच्चे, ये एन माइनस वन है तो ये तो क्या हो गया, तो ये इनर हो गया, आंतरिक हो गया। अगर तुम्हारे पास कुछ ऐसा होता, मान लो ये फोर एस है, फोर पी है, और अब मुझे एक डी कक्षक चाहिए, है ना। अब मुझे एक डी चाहिए, तो बेटा एस पी थ्री और ये डी, तो मुझे बताओ ये एन है, ये एन है, तो ये भी तो एन है, अंदर वाला था तो तुमने ये नाम दे दी, अब ये सब का मान एन है ना, ठीक है। तो बच्चे अगर यदि संकरण में एनडी कक्षक भाग लेते हैं तो उसे आंतरिक कक्षक संकुल कहा था, तो इसे बाह्य कक्षक संकुल कह दो, तो हम कहेंगे ठीक है भाई एक नाम तो ये दे दो, बाह्य कक्षक संकुल, या तो उसको बोलो, पिछली बार लो स्पिन था निम्न चक्रण, इस बार हाई स्पिन बोलो। हाई स्पिन को क्या बोलेंगे, उच्च चक्रण संकुल, ठीक है, एक लो स्पिन एक हाई स्पिन, और वो था चक्रण युग्मित, है ना, तो ये है स्पिन फ्री, चक्रण मुक्त कह दो, स्पिन फ्री चक्रण मुक्त संकुल, ठीक है, चक्रण मुक्त संकुल, स्पिन फ्री कॉम्प्लेक्स, ठीक है, चक्रण मुक्त संकुल कहते हैं, ठीक है। अब लास्ट की दो बातें, हाँ ये तुम्हें पता थी, अगर संकुल में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित है तो बच्चे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो हम कहेंगे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मतलब अनुचुंबकीय, अनु अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, अनु आकर्षित, सब अ से तो शुरू हो रहा है, जो चुंबकीय बल रेखाओं को अपनी ओर आकर्षित करे, ऐसे ठोस पदार्थ क्या होते हैं, अनुचुंबकीय। चुंबकीय बल रेखाओं को आकर्षित करे, क्यों आकर्षित करे, क्योंकि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, है ना, इसलिए हमने क्या नाम दे दिया, अनुचुंबकीय। तो अगर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है तो अ से आकर्षित और अ से अनुचुंबकीय, तो हम कहेंगे तो यह अनुचुंबकीय होगा। और अगर अनुचुंबकीय है तो फिर रंगीन भी होगा, क्योंकि रंग के लिए उत्तरदायी हमेशा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। रंग के लिए कौन जिम्मेदार होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और अगर मैं कहूँ कि छोड़ो है ही नहीं अयुग्मित, युग्मित है तो, तो बच्चे यदि संकुल में युग्मित इलेक्ट्रॉन है तो प्रतिकर्षण होगा, तो क्या होगा ये, तो हम कहेंगे तो यह प्रतिचुंबकीय होगा, डायामैग्नेटिक। अनुचुंबकीय मतलब पैरामैग्नेटिक, प्रतिचुंबकीय मतलब डायामैग्नेटिक, तथा रंगहीन, कलरलेस होगा, ठीक है भाई, बढ़िया। दो चीजें हैं कॉम्प्लेक्स में, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिखे तो अनुचुंबकीय और पेयर्ड दिखे तो प्रतिचुंबकीय, डायामैग्नेटिक, रंगहीन, कलरलेस, रंगीन, कलर्ड। ये सारी बातें वीबीटी ने बोल के और शांति कर दी।
बताया तो सिर्फ ये नहीं बताया कि भाई आंतरिक कक्षक कब बनेगा, बाह्य कक्षक कब बनेगा। हालांकि वीबीटी का जब भी आपको सवाल दिया जाएगा तो देखो ऐसा कुछ बोलेगा कि भाई ये संकुल है, ये प्रतिचुंबकीय, तो आपको अपना एक्सप्लेनेशन वैसे देना है कि अच्छा प्रतिचुंबकीय है मतलब अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं रखना है, है ना। फिर हो गया नहीं ये तो अनुचुंबकीय है, ये चतुष्फलकीय है, ये वर्ग समतलीय, पर कैसे आया क्या हुआ वो तो एक्सप्लेन ही नहीं, अपने प्रैक्टिकल बेसिस पे वो रिजल्ट्स दे रहा है। लेकिन अब तुम्हें लगे ना एग्जाम में अगर सिर्फ ये चीज़ तो दी नहीं, सिर्फ ये दे दी तो मुझे क्या पता ये प्रतिचुंबकीय या मुझे क्या पता ये अनुचुंबकीय है, मैं कैसे दिमाग लगाऊंगा। चलो अष्टफलकीय तो है ही, लेकिन अष्टफलकीय में भी दो कंडीशन थी भाई, क्या वो S P three D two था या वो D two S P three था, कंडीशंस तो दो दो थी, आप क्या करें। तो देखो वीबीटी ने जो कमी दी वो ये दी कि इसने आपको ये नहीं बताया कि लीगेंड दो प्रकार के हैं। क्या भाई वीबीटी ने आपको ये नहीं बताया बच्चों कि लीगेंड दो प्रकार के हैं, है ना। फिलहाल प्रकार तो कुछ भी हो सकता है, फिलहाल मैं कह रही हूँ भाई लीगेंड को आप दो कैटेगरी में बांटो, क्यों बांटना है, कैसे है, ये सारे आंसर्स तो सीएफटी के हैं, क्रिस्टल फील्ड थियरी। लेकिन जब तक वो कॉन्सेप्ट नहीं लोगे तुम इसके क्वेश्चन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो हम ठीक है ना, जो इसकी कमी है वो हमने कहीं और से देख के और जुगाड़ लगा लिया अपना क्वेश्चन करने के लिए, ठीक है। तो देखो दो प्रकार के लीगेंड है, पहला है दुर्बल क्षेत्र लीगेंड। क्या बच्चों दो प्रकार के लीगेंड हैं, पहला है दुर्बल क्षेत्र लीगेंड और दूसरा है प्रबल क्षेत्र लीगेंड, ठीक है। अब बच्चे प्रबल क्षेत्र लीगेंड है ना, इसको हम बोलेंगे एसएफएल, और दुर्बल क्षेत्र लीगेंड इसको हम बोलेंगे WFL, strong field ligand, weak field ligand, ठीक है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लीगेंड एसएफएल है ना, और डब्ल्यूएफएल वीक फील्ड लीगेंड। चलो भाई ठीक है, दो प्रकार के लीगेंड मान लेते हैं, डब्ल्यूएफएल एंड एसएफएल। अब, अब तो होता क्या है, तो मैं कहूँगी देखो अगर डोनर एटम कार्बन है, दाता परमाणु कार्बन है, कार्बन सोचेगा क्या है दान ही तो करना है, कर देता हूँ, मेरी कौन सी टेंडेंसी है इलेक्ट्रॉन को रखने की। लेकिन अगर डोनर एटम नाइट्रोजन है, sorry donor atom nitrogen halogen है, तो हैलोजन तो विद्युत ऋणी है, तो हैलोजन कहेगा नहीं नहीं मैं तो नहीं दूंगा, मैं तो नेचर है, मैं तो माइनस ही रहूंगा, है ना। तो हैलाइड जब भी होगा तो वो दुर्बल क्षेत्र होगा, उसमें कोई नेचर नहीं है। लेकिन कार्बन है तो कहेगा ठीक है मैं देता हूँ। कार्बन के बाद नाइट्रोजन भी थोड़ा दानी है, हालांकि विद्युत ऋणी है, बट एक बार लोन पे डोनेट कर देता है, है ना। लेकिन ऑक्सीजन है तो कहे नहीं भाई अपने बस का नहीं, हम लोन पे डोनेट नहीं करेंगे, देना ही नहीं भाई, नेचर नहीं है, नहीं करना दान, इसमें क्या है, जबरदस्ती तोड़ दे, ठीक है, है ना। तो हम कहेंगे चलो यार दो तरह के लीगेंड है, दुर्बल क्षेत्र प्रबल क्षेत्र। तो बच्चे दुर्बल क्षेत्र में आपको ध्यान रखना है, थोड़ा मुश्किल है लोन पे डोनेट करना, तो हम याद रखेंगे आई बारिश कल फिर पानी, ठीक है, कल फिर पानी। और याद रखो तो थोड़ा ऑक्सा आजा, वो बच्चे कहते हैं ये कहाँ से लिया है, तो लिया है यार ऑक्सा आजा। तो बच्चे आई बारिश कल फिर पानी से क्या तात्पर्य है? तो आई से आई माइनस, बारिश से बी आर माइनस, कल से सी एल माइनस, फिर से पी आर एफ माइनस, पानी मतलब वाटर, डोनर एटम ऑक्सीजन दिख रहा होगा, ऑक्सा ऑक्सीलेटो, अच्छा कार्बन दिख रहा है, इसका मतलब ये नहीं कार्बन डोनर एटम है, कार्बन क्या है, C O minus, C O minus oxygen donor atom है, कार्बन थोड़ा ना है, ठीक है। और आजा मतलब ओ एच माइनस, हाइड्रोक्सो, हाइड्रोक्सीडो, इस चैप्टर में तो फिर ये भी है हाइड्रोक्सीडो, ठीक है। और प्रबल क्षेत्र लिगेंड के बारे में बताओ तो हम कहेंगे ठीक है ना, फटाफट देगा, तो कार्बन नाइट्रोजन तो थोड़े अच्छे लोग हैं, तो तुम्हें याद रखना है कोई कन्या, <clears throat> कोई कन्या नो बाई इन नहीं, कोई कन्या नो बाई इन नहीं। अब वो वैसे गाने तो बनेंगे नहीं जो तुम सोच रहे हो कि हाँ कुछ ऐसा बना दो, गाना नहीं गाऊँगी <laughs> बहुत बुरी आवाज़ है मेरी, है ना, तो जैसा भी तुम सोच रहे हो वैसा गाना नहीं बनेगा, ऐसे ही बनेंगे। तो कोई मतलब carbon monoxide, donor atom carbon है, ये तो देखा ठीक है यार कार्बन ही तो है, लोन पे लेना है ले ले। कन्या मतलब साइनाइड, ठीक है, वैसे ही कन्या खतरनाक होती है साइनाइड की तरह। No N O two bi B I P Y, कोई भी कन्या बाई तो है ही नहीं, गलत बात, ठीक है। बी आई पी वाई मतलब बाईपिरिडाइल, ठीक है। इन मतलब ethylene diamine, E N ethane one two diamine, और नहीं मतलब एन एच थ्री। तो तुम्हें देख रहे हैं इनके जो डोनर एटम्स है ना, they are carbon और नाइट्रोजन। तो कार्बन नाइट्रोजन तो लड़ाई झगड़े में विश्वास नहीं रखते, ठीक है दान देना दे देता हूँ, लेकिन हैलोजन्स कहते हैं नहीं, ऑक्सीजन कहेगा नहीं मैं तो नहीं डोनेट कर रहा। तो हालाँकि डोनेट तो करना ही है, लेकिन जल्दी और मुश्किल से। भाई दान तो तुम भी करने जा रहे हो, दान तो मैं भी करने जा रही हूँ, मन से कौन कर रहा है, खुशी से कौन कर रहा है, देना तो दोनों को ही है, ठीक है ना। तो हम कहेंगे ओके एस एफ एल और डब्ल्यू एफ एल। अब ये ध्यान रखना, इसको वीबीटी में नहीं लिखना है, है ना, वीबीटी में नहीं है ये। यूँ नहीं तुम सोचो कि लो वीबीटी के अनुसार भाई ये तो एस एफ एल है, ये डब्ल्यू एफ एल है। हाँ, वीबीटी तो S F L W F L की बात ही नहीं करता। वीबीटी आपको बताता ही नहीं है कि लिगेंड दो प्रकार के होते हैं, प्रबल और दुर्बल। ये तो डायरेक्ट है प्रतिचुंबकीय। अरे कैसे है तो नहीं, वो रिजल्ट्स आपको दे दूँगा, प्रतिचुंबकीय है। अब आप क्वेश्चन वैसे सॉल्व करो। और तो ऐसे कैसे हमें सपना थोड़ना आएगा, तो हमने थोड़ा जुगाड़ लगाया। अब बच्चे जो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, जो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है मतलब प्रबल क्षेत्र लिगेंड है, ये हमेशा आंतरिक कक्षक संकुल बनाएंगे। इनमें तुम्हें अगर फंस जाते हो तो अंदर के कक्षक काम में लेने, आंतरिक कक्षक संकुल बनाएंगे, ये हमेशा प्रतिचुंबकीय रहेंगे। और ये जो वीक फील्ड लिगेंड है ये लोग बाह्य कक्षक संकुल बनाएंगे। मतलब अगर तुम्हारे पास चॉइस है तो तुम्हें बाहर का ही रिक्त कक्षक लेना है, अंदर का रिक्त कक्षक नहीं लेना है। क्लियर? अब अगर ये चीज ध्यान है तो तुमसे कोई सवाल हो बन जाएगा। लो पहला सवाल तुम्हारा ये है, C O N H three whole six plus three प्रतिचुंबकीय अष्टफलकीय संकुल है। क्वेश्चन बनाएगा तो कहेगा वीबीटी के आधार पर समझो, ठीक है। कंपटीशन दे रहे हो तो वो ये कॉम्प्लेक्स दे देगा, भाई ये है, तुम बता दो प्रतिचुंबकीय है कि अनुचुंबकीय है, रंगीन है कि रंगहीन है। रोते रहो वीबीटी को। तो ठीक है, पॉइंट हम सारे याद रखेंगे, है ना। तो पॉइंट याद रखते हैं। तो पहला कॉम्प्लेक्स देख लूं तो मैं कहूंगी अच्छा कॉम्प्लेक्स तो ये है C O N H three whole six plus three. सबसे पहले वीबीटी ने कहा था आप ऐसा करो केंद्रीय धातु परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्था निकाल लेना। तो हम कहेंगे चलो कोबाल्ट एक्स, अमोनिया छह है लेकिन अमोनिया न्यूट्रल है, ओवरऑल संकुल का चार्ज तुम्हें प्लस तीन नजर आ रहा है, तो बच्चे कोबाल्ट तो मैं कहूंगी प्लस थ्री। अब ये तो नहीं बताना पड़ेगा कि कोबाल्ट का परमाणु क्रमांक सत्ताईस है कि ये बताना पड़ेगा, तो भाई ये बताना पड़ेगा तो फिर वापस देखो, है ना। अगर <clears throat> तुम्हें एटॉमिक नंबर याद है तो क्वेश्चन कैसे करोगे, ठीक है। तो परमाणु क्रमांक एक से लेके, नहीं एक से तीस नहीं बताऊंगी फिलहाल, कहाँ आएंगे इक्कीस से तीस, ठीक है। परमाणु क्रमांक इक्कीस से लेके तीस तक के एलिमेंट्स ये याद होने चाहिए, फिर इसमें कोई उलझन नहीं चाहिए, सवाल कैसे करेंगे। तो बच्चे इक्कीस से तीस है ना, तो एलिमेंट को याद करने का जिंगल देखो, मैंने पीरियोडिक टेबल भी बना रखा है एक वीडियो, है ना, आवर्त सारणी शॉर्ट में याद करने के लिए दस मिनट में आवर्त सारणी याद हो जाएगी। नहीं याद है तो अब याद करो, क्योंकि यहाँ मुझे चाहिए इक्कीस से तीस तक, फिर डी ब्लॉक पढ़ाऊंगी, एफ ब्लॉक पढ़ाऊंगी, तो सारे एलिमेंट्स चाहिए मुझे। पूरा डी ब्लॉक चाहिए कि तुम्हें याद हो, सवाल कहीं से भी पूछ सकता है। पूरा एफ ब्लॉक भी तुम्हें याद हो, सवाल कहीं से भी पूछेगा, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन या विन्यास पर सवाल पूछेगा, तो विन्यास तो ऊपर नीचे कर दोगे तुम, अगर एलिमेंट ऊपर नीचे कर दिया तो वो याद होना चाहिए, है ना। आपको चीज़ें तो याद रखनी पड़ती है, इसका कोई इलाज थोड़ा है, ठीक है। तो इक्कीस से तीस तक मैंने लिखा है एसी, टीवी, कार में, फेकोनी कुंजी। अब तुम्हें जिसने जैसे सिखाया है तुम वैसे याद कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
है ना, जैसे जैसे सिखाया वैसे याद कर लो। भाई साइंस टीचर विनीता कृपलानी क्यों मन फेकोनी कुंजी, तो तुम साइंस टीचर से याद कर लो, ऐसे याद करना ऐसे याद कर लो, और, और कुछ आता है तो उससे याद कर लो, ठीक है। अब बच्चे एस सी, एस सी <clears throat> मतलब स्कैंडियम, ठीक है, टी टाइटेनियम, ठीक है, स्कैंडियम, फिर दूसरा तो मैं कह दूंगी टाइटेनियम, वी मतलब वेनेडियम, कार मतलब क्रोमियम, कार में मैंगनीज, फेकोनी आयरन कोबाल्ट निकल, और कुंजी, कुंजी कॉपर और जिंक। अब ये बताने से हुआ क्या, ये इक्कीस है <clears throat> और ये तीस है, विन्यास बताओ, ठीक है। अब मुझे बताओ, इतना तो पता है one S two two S two two P six, इतना तो पता ही है, one S two two S two two P six, three S two three P six, one S two two S two two P six दस, three S two three P six अट्ठारह। अब थ्री डी नहीं भरता है, थ्री डी से पहले उसका अगला फोर एस भरता है। थ्री डी हमारे महाराजा है, तो महाराजा बाद में आएंगे, पहले एक सिपाही आएगा, है ना। तो one S two S two P, तब तक कुछ आया नहीं D, three S three P, three D नहीं आएगा, थ्री डी से पहले अगला फोर एस आएगा, है ना। ऑफ वो ने पहले ही कह दिया था, जब भी कोई थ्री डी भरने जाओ, कोई भी डी भरने जाओ, उसका अगला एस पहले ही भर दो, ठीक है। तो मैं कहूंगी one S two two S two two P six, three S two three P six, अट्ठारह होता है। तो मैं क्यों कहूँ अट्ठारह होता है, याद रखो अट्ठारह पे आर्गन होता है, है ना। तो अगर मैंने लिख दिया आर्गन तो एग्जामिनर कहेगा अच्छा one S two two S two two P six, three S two three P six, इतना लिख लिया तुमने, खाली आर्गन लिखा है, उसने सोच लिया थ्री डी, तो तुम कहोगे नहीं थ्री डी नहीं, थ्री डी पीछे, पहले एस भरो और अगला एस, है ना, कहीं से उठ गया पहले वो भरो, है कोई कहाँ हमें मतलब नहीं, पर यहाँ पहले आएगा। तो मैं कहूँगी अट्ठारह हो गया, फोर एस टू कर दिया तो बीस हो गया, अब इक्कीस तो अब तो थ्री डी में जाना पड़ेगा, तो ये थ्री डी वन, ये थ्री डी टू पूरा नहीं लिखूंगी अब, ये तुम सीख के आए हो इलेवेंथ क्लास में, थ्री डी थ्री। क्रोमियम और कॉपर अपवाद होते हैं, ठीक है, हाफ फील्ड और फुल फील्ड के चक्कर में क्रोमियम कॉपर अपवाद होते हैं, क्यों तो आगे बढ़ाऊंगी, डी ब्लॉक उसमें समझाऊंगी, फिलहाल मुझे वहां जाना है, मैं यहां फंस गई। तो देखो आर्गन अट्ठारह, जाना मुझे चौबीस तक था, होना तो चाहिए था फोर एस टू और three D four, four S two three D four, लेकिन ऐसा होता ही नहीं है, ऐसा नहीं होता है भाई, four S two three D four नहीं होता है। तो क्या होता है, तो हम कहेंगे होता है four S one three D five, अर्धपूरित हाफ फील्ड, है ना, डी पूरा भर दो तो डी टेन, आधा कर दो तो डी फाइव, ठीक है। तो ये हाफ फील्ड के चक्कर में। अब यहाँ देखो ये पच्चीस है, तो यहाँ तो कोई टेंशन नहीं है, अट्ठारह पे आर्गन, फोर एस टू पे बीस और थ्री डी फाइव पे पच्चीस। फिर ये तो मैं कहूँगी थ्री डी सिक्स, ये थ्री डी सेवन, ये थ्री डी एट और कॉपर जी फिर अपवाद है। तो भाई होना तो चाहिए था argon four S two three D nine, होना क्या चाहिए था four S two three D nine, लेकिन ऐसा हो कि एस से एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाए, भाई एस तो चला गया, आगे आया तभी थ्री डी हमारे महाराजा है, तो महाराजा को स्थायी तो बनाओ, कम से कम हाफ फील्ड में और फुल फील्ड में तो बना दो। तो हम कहेंगे ठीक है महाराजा को स्थायी बनाना है तो हम खाली हो जाते हैं, इनको पूरा भर देते है ना, तो पहले उसको भरो तो वो खाली हो जाएगा, कोई बात नहीं, सैनिक है, एक आध रोटी कम भी खाई तो चल जाएगा, है ना। महाराजा हमारे फुल फिल्ड होने चाहिए, पूरे सेटिस्फाई होने चाहिए, तो हम कहेंगे ठीक है। और जिंक में तो कोई डंडा ही नहीं है, जिंक में तीस, तो मैं कहूंगी argon four S two three D ten. अब ये तुम्हें पहले से पता होना चाहिए था, कक्षा ग्यारह चैप्टर नंबर दो, चैप्टर आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर, ठीक है। हम तो इस सवाल पे आ गए, देखो इस सवाल को बताने से पहले कितनी तो प्रॉब्लम्स बतानी पड़ी, है ना। पहले ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना तो तुम्हें आता है, अब मैं कहूंगी लो भाई उसने तो बोला था कक्षक खाली कराओ, तो वो कॉन्फ़िगरेशन कौन लिखेगा, कॉन्फ़िगरेशन ही नहीं पता तो कहेगा कक्षक खाली कराओगे, तो तुम कहोगे अच्छा कोबाल्ट का atomic number S C T V car में फेंको नी, तो नी तो निकल अट्ठाईस, तो को मतलब कोबाल्ट सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, तो वही मैंने लिख दिया ट्वेंटी सेवन। नाउ स्टूडेंट्स ट्वेंटी सेवन में तुम कहोगे कि अच्छा one is two two is two two P six three is two three P six की जगह मैं तो आर्गन लिख देता हूँ। आर्गन अट्ठारह होता है, फोर एस टू बीस होता है और थ्री डी सेवन सत्ताईस होता है। अब आपको तो प्लस तीन, अब Valence bond theory की पहला पॉइंट है ना, याद करना नहीं है पर पता तो होना चाहिए था। पहला पॉइंट था कि भाई जितनी ऑक्सीडेशन स्टेट होगी उतने इलेक्ट्रॉन छुड़वा दो, जितनी ऑक्सीकरण अवस्था है कितनी तीन, तो तीन छुड़वाओ, तो छुड़ाओ तीन इलेक्ट्रॉन निकालो। तो बच्चे फोर एस तो बाहर होता है, थ्री डी अंदर होता है, तीन इलेक्ट्रॉन मुझे निकालने हैं तो पहले फोर एस से दो निकालो, टोटल कितने निकालने तीन, तो पहले फोर एस से दो निकालो, फिर थ्री डी से एक निकालो। तो तुम कहोगे अच्छा यहाँ से दो निकाल दो, यहाँ से एक निकाल दो, है ना, पहले निकलते टाइम तो यहाँ जाएगा, ठीक है, गोली चलेगी तो थोड़ा ना राजा को आगे कर दोगे, है ना, ये सिपाही इसको आगे करो, ठीक है। तो राजा जी आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन भरने की बात है तो पहले इसको आगे करो, भाई तू भर फिर मैं फिल होऊंगा, ठीक है। कहीं उसको चाहिए है ना, स्टेबल करना है तो उसको देना पड़ेगा, ये आप, आप ले लो, four S one three D five हो जाओ या four S two sorry four S one three D ten हो जाओ। और जब बाहर निकलने की बारी है तब भी इसी को त्याग के लिए ही बना है, करना ही पड़ेगा, ठीक है, है ना। तो डेली लाइफ में चीजें बाद में होती है, हमारी Chemistry में तो पहले होती है। तो हम कहेंगे अच्छा त्याग करो तो भाई तुम त्याग करो, ये तो अपने नहीं करेंगे, तो ओके। तो अब हमारे पास आया argon and three D six.
ठीक है, अब Valence bond theory का पहला पॉइंट क्लियर कि ऑक्सीकरण अवस्था उसके अनुसार इलेक्ट्रॉन त्याग। सेकेंड पॉइंट था कि भाई लीगेंड आएंगे उतने रिक्त कक्षक उपलब्ध कराएगा, तो हम कहेंगे ठीक है ठीक है, फटाफट ग्राउंड स्टेट बनाते हैं, निम्नतम अवस्था जीएस ग्राउंड स्टेट निम्नतम अवस्था, तो बनाओ। तो सबसे पहले मैं थ्री डी बना देती हूँ। तो थ्री डी में कक्षक है एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है थ्री डी, फिर फोर एस और फिर फोर पी, ठीक है बना दी। अब थ्री डी में इलेक्ट्रॉन कितने हैं आपके पास, तो जो है वो ईमानदारी से भर दो। तो हम कहेंगे इलेक्ट्रॉन तो छः है, तो one two three four five and six, ठीक है भाई भर दिए। अब क्या करें, तो अब तुम्हारे पास दो चीजें हैं जिन्हें तुम्हें ध्यान से देखना है। पहला है कि तुम्हारा संकुल प्रतिचुंबकीय है, वीबीटी ने बोल दिया कि आपका जो संकुल है वो प्रतिचुंबकीय है, ठीक है भाई वीबीटी ने बोल तो दिया संकुल प्रतिचुंबकीय है। और दूसरा <clears throat> तुम्हें लगेगा कि अगर क्वेश्चन में नहीं होता संकुल प्रतिचुंबकीय तो मुझे क्या सपना आता कि प्रतिचुंबकीय, बात तो सही है ना। तो वीबीटी तो कह रहा है कि मैं कह रहा हूँ प्रतिचुंबकीय है, अब आंसर बनाओ, अब ज्योमेट्री बनाओ, संकरण बनाओ, बताओ आंतरिक कक्षक संकुल है कि बाह्य कक्षक संकुल है, चुंबकीय गुण बताओ। लेकिन अगर वीबीटी नहीं बोला होता प्रतिचुंबकीय है तो मैंने तुम्हें सीएफटी तो बताया था, है ना। मैंने तुम्हें कहा था बच्चों दो प्रकार के लीगेंड होते हैं, और जब अमोनिया एज अ लीगेंड होता है तो वो स्ट्रॉन्ग फील्ड होता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड होता है, इनर ऑर्बिटल कक्षक बनाना है, आंतरिक कक्षक संकुल बनाना है, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स बनाना है, ठीक है। तो अमोनिया तुम्हारा प्रबल क्षेत्र है, मतलब ले दे के डी तो तुम्हें अंदर से उठाना है, बाहर तो तुम्हें जाना नहीं है, ठीक है। तो या तो तुम वैसे करो, या अगर ये कह ही रहा है भाई साहब प्रतिचुंबकीय है तो ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन लेके क्यों बैठे हो, पीछे डालो इनको, ठीक है। तो हम कहेंगे भाई अब हमारी है एक्साइटेड स्टेट, इसमें हम क्या कर रहे हैं, इन इलेक्ट्रॉन्स को पीछे डाल रहे हैं। क्यों? क्योंकि संकुल ही प्रतिचुंबकीय, हम करें क्या, ठीक है। तो ये हमारा फोर एस है, ये हमारा फोर पी है और ये थ्री डी है, ठीक है। अब क्या करें, छः है, पीछे भेज दो छः को, तो हम कहेंगे अगर छः को शिफ्ट भी करें तो दो चार और छः गए, ठीक है। अब ऐसा क्यों होता है वो सब सीएफटी से समझेंगे, क्रिस्टल फील्ड थियरी से एक्सप्लेन करेंगे उसको, ठीक है। फिलहाल ठीक है, इसने जो बोला वो तो हो गया। अब सेकंड पॉइंट भी क्लियर हो गया कि लीगेंड संख्या के अनुसार रिक्त कक्षक उपलब्ध होने चाहिए, तो छह आ गए क्या, देखो एक दो तीन चार पाँच और छह, छह कक्षक है। अब संकरण में यही छह कक्षक भाग लेंगे, है ना, तो हम बोलेंगे छह D to S P three संकरित कक्षक, ठीक है six D two S P three hybridised orbitals, छह D two S P three संकरित कक्षक है। ठीक है, अब कैसे समझा तो दो, तो समझाए भाई, हमें खाली पेज की आवश्यकता है। लो तो हम कहेंगे देखो छह में से क्या है कि आपके ये तीन तो भरे हुए हैं, अब इनका तो मैं क्या ही कर लूँ, दो चार छः है ना, थ्री डी में थे, और छः जो है वो संकरण में मिक्स हो गए, तो ये छः मैं यहाँ बना लेती हूँ, एक दो तीन चार पाँच और छः। और लीगेंड कौन है तुम्हारे पास? अमोनिया था, प्रबल क्षेत्र था, अमोनिया था, और ये आएगा तो लोन पे डोनेट करेगा, तो बिल्कुल करेगा भाई। तो देखो छह अमोनिया आए, ठीक है, एक अमोनिया, दूसरा अमोनिया, तीसरा अमोनिया, थोड़ा छोटा छोटा लिखना भाई, चौथा, पांचवा और छठा, लो सिक्स्थ है ना, और इसको थोड़ा बड़ा बना देते हैं, <clears throat> छह बना देना टोटल, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो बच्चों ये छः के छः अमोनिया अपना पेयर जो है इधर डोनेट करने वाले हैं। लो डोनेट करेगा टाइम तो लगेगा, अवस्था ही ये लो। तो छः के छः अमोनिया ने क्या किया, लोन पे डोनेट कर दिया, तो सब शांति, ये गया, मैं भी भर गया, मैं भी भर गया, ओह शांति। तो तुम्हें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन दिखा क्या? पहले तो दिख रहा था, लेकिन तो संकुल बनने की पहली स्थिति थी। अब आपने कहा नहीं नहीं ये तो हो गया। तो बच्चे अब तुम्हें कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं दिख रहा है ना, और संकरण तो मैं कहूँगी ये तो D two S P three है, ठीक है, D two S P three संकरण है। तो आप कहेंगे कि अंदर वाली डी ने पार्टिसिपेट किया, तो बिल्कुल अगर मुझे ये सोचना होता प्रतिचुंबकीय तो फिर मेरे दिमाग में ये चीज खटकती करे ये तो अनुचुंबकीय, इसको भगाओ, तो भगाऊं कैसे, आगे जंप करा नहीं सकती, अनपेयर्ड है तो अनपेयर्ड रहेगा, पीछे भेज दो, प्रतिचुंबकीय मतलब अनपेयर्ड तो नहीं है, कुछ तो ऐसी घटना घटित हुई है कि ये सब गायब हो गए, ये सब पेयर बन चुके हैं, तो ये प्रतिचुंबकीय। ठीक है, छह कक्षक भाग लेंगे तो डी तुम्हें अंदर के मिले है ना। तो आपको बताना है कि भाई चूँकि संकरण में है ना, चूँकि संकरण में एन माइनस वन डी कक्षक भाग लेता है, ठीक है भाई, संकरण में एन माइनस वन डी कक्षक भाग लेता है, अतः यह आंतरिक कक्षक संकुल होगा, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, आंतरिक कक्षक संकुल या लो स्पिन लिख सकते हैं बच्चे, निम्न चक्रण संकुल होगा। फिर तुम्हें कहीं पे भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नजर नहीं आया है ना, तो बच्चे चूंकि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है ना, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जिसको मैं बताऊंगी एन, तो तुम कहोगे अयुग्मित इलेक्ट्रॉन तो जीरो है। तो बच्चे अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो है तो आपका जो कॉम्प्लेक्स है वो होगा कलरलेस एंड डायामैग्नेटिक, रंगहीन और प्रतिचुंबकीय होगा। सीधी और साफ बात है कि अगर आपके पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉन ही नहीं है तो फिर बातें खत्म। कलरलेस, रंगहीन और प्रतिचुंबकीय। और छह लिगेंड की ज्योमेट्री क्या है? छह लिगेंड की ज्योमेट्री तो हमें क्लियर ही है, है ना। आपके पास कौन सा कॉम्प्लेक्स है? तो हम कहेंगे कोबाल्ट था, ऑक्सीकरण अवस्था तीन थी और छह अमोनिया थे, ठीक है। तो बच्चे छह अमोनिया थे तो कुछ ऐसा बना दो, बोलो छह अमोनिया है तो ये हो गया ज्योमेट्री। तो हम कहेंगे ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री, अष्टफलकीय ज्यामिति। बोलो ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री, अष्टफलकीय ज्यामिति। क्लियर है क्या? कोई तकलीफ हो तो बोलो, है ना, बोल नहीं सकते तो लिख सकते हैं। <laughs> ठीक है, और मैं तुम्हारे साथ रहती हूँ लाइव प्रीमियर में, कभी कभी नहीं रहती हूँ बट मोस्टली रहती हूँ, ठीक है। तो जो डाउट है तो वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में ले लेती हूँ, तो आपको इतना टेंशन नहीं करना है मैडम रिकॉर्डेड रहता है, सवाल कैसे पूछे है मैडम, लाइव आ जाओ, लाइव भी आऊँगी, फिलहाल रिकॉर्डिंग से काम चलाओ क्योंकि मैं डेली टाइम निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, that's why. ठीक है, तो चलो यहाँ तक तो बातें क्लियर है, कोई तकलीफ ही नहीं है। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं क्योंकि वीबीटी तो मैं आंसर पहले ही दे देती कि भाई N I C N whole four minus two जो है ना वो रंगहीन है और प्रतिचुंबकीय है, तो आंसर तो पहले ही पड़ा है। और अगर तुम्हें सोचना होता कि भाई मुझे ये नहीं मिला तो ठीक है ना, साइनाइड कन्या, कन्या क्या थी, खतरनाक थी, प्रबल क्षेत्र में थी, है ना। कोई कन्या, कोई मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड था, कार्बोनाइल, कन्या क्या था, साइनाइड, तो हम प्रबल क्षेत्र, प्रबल क्षेत्र में तो हमें पहले ही पता है आंतरिक कक्षक संकुल बनेगा, अंदर वाला ऑर्बिटल काम में लेना है, मतलब लो स्पिन, लो स्पिन यानी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिलना ही नहीं चाहिए, है ना, तो प्रतिचुंबकीय होगा, और जो प्रतिचुंबकीय वो रंगहीन है, ठीक है। अब वीबीटी के आधार पे मतलब आपको पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, लो समझा दो एक एक चीज, ठीक है। तो सबसे पहले था कि आप कॉम्प्लेक्स लिखो, केंद्रीय धातु परमाणु की ऑक्सीकरण अवस्था, सेंट्रल मेटल एटम निकल, इसको मैंने एक्स मान लिया। तुम सबको पता है साइनाइड का चार्ज माइनस वन है। क्या तुम सबको पता है साइनाइड का चार्ज माइनस वन है? नहीं पता तो पता होना चाहिए। ठीक है, चार साइनाइड है तो चार से मल्टीप्लाई करो, इक्वल्स टू पूरे कॉम्प्लेक्स का charge minus two, X equals to plus two. ठीक है भाई, यहाँ तक तो हमें आता ही है। निकल तो ऐसी टीवी कार में फेंको नी कुंजी, तो इसके बाद तो कॉपर जिंक की है उनतीस तीस, तो निकल अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। तो तुम कहोगे अच्छा मैडम आर्गन तो अट्ठारह होता है, और क्यों होता है मैंने इसी लेक्चर में सिखाया तुम्हें। Four S two three D eight, अठारह बीस और अट्ठाईस। बाहर निकालने हैं दो इलेक्ट्रॉन, कहाँ से निकालोगे जल्दी बोलो? क्या तुम फोर एस से इलेक्ट्रॉनों को धक्का देने वाले हो कि थ्री डी से? कहाँ से निकलेंगे, फोर एस से कि थ्री डी से? तो बाहर कौन है? फोर एस। प्यादा कौन है? फोर एस। निकालते टाइम इसको निकालो, तो फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन निकले तो हम कहेंगे भाई थ्री डी एट। ठीक है, अब ग्राउंड स्टेट बनाइए, बना लेते हैं। थ्री डी यानी पांच कक्षक, तीन चार पाँच, थ्री डी बनाया। फोर एस बनाइए तो फोर एस बना लेते हैं भाई, फोर पी बनाओ तो फोर पी बना लो यार, चिल्ला क्यों रहे लो, फोर बना ली। थ्री डी में कितने इलेक्ट्रॉन भरने हैं? एट, तो भर दो आठ इलेक्ट्रॉन। तो भाई one two three four five six seven eight. ठीक है, अभी बेटी अपने जवाब खुद तैयार रखता है, प्रतिचुंबकीय है बच्चे, टेंशन ही मत ले। तो प्रतिचुंबकीय है मतलब ये दो क्यों दिख रहे, ये दो तो नहीं दिखने चाहिए, पीछे रवाना करो उनको, पीछे भेजो, जगह खाली करो। तो एक्साइटेड स्टेट, ये नहीं भी लिखोगे जी एस ई एस तो चल जाएगा, लेकिन थोड़ा जंपिंग वम्पिंग होती है तो हमें पता ही। ठीक है, तो हम कहेंगे ओके भाई, दो चार छः आठ, थ्री डी हो गया, फोर एस हो गया, फोर पी हो गया। ठीक है, अब मैंने तुम्हें दोनों तरीके बता दिए हैं। चूंकि साइनाइड प्रबल क्षेत्र लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड है ना, कोई कन्या नो बाई इन नहीं, सब के सब स्ट्रॉन्ग फील्ड थे। जब भी कार्बन डोनर एटम होता है तो कार्बन की कोई तकलीफ नहीं है, फटाक से लोन पे डोनेट करता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड बनाता है। ठीक है ना। तो इनर ऑर्बिटल आंतरिक कक्षक संकुल होता है एस एफ एल में, और वो बच्चा कह ही तो रहा है कि प्रतिचुंबकीय है, मतलब हमने सबको अंदर भेज दिया, तो ये खाली किस खुशी में रखा है, कहाँ में लो तो अच्छा कहाँ में लेना है, तो एक डी एक एस दो पी, कुल मिला के हो गए चार। ठीक है, तो चार एक दो तीन और चार हो गए, चार डी एस पी टू संकरित कक्षक।
ठीक है भाई, चार डी एस पी टू संकरित कक्षक हो गए। अब क्या करें, आफ्टर हाइब्रिडाइजेशन भी कुछ बताओ। ठीक है, तो हम कहेंगे देखो थ्री डी जो था हमारा पहले आठ इलेक्ट्रॉन तो हमारे हमने यहाँ सेट कर दिए थे। ठीक है, दो चार छः आठ यहाँ तो हमने सेट कर दिए थे, और चार डी एस पी टू ये हमारे कक्षक आ गए थे। ठीक है, लीगेंड जो था वो हमारा साइनाइड था, तो एक साइनाइड, दो साइनाइड, तीसरा और चौथा। ठीक है, साइनाइड में कार्बन डोनेट करेगा, ध्यान रखना, आइसोसाइनाइड में नाइट्रोजन डोनेट करता है, यहाँ कार्बन। ठीक है, तो हम कहेंगे ओके भाई, चार डी एस पी टू संकरित कक्षक, four D S P two hybridised orbitals. ठीक है, अब क्या करें, चार बना दी, डी एस पी टू है, तो पहले तो तुम कह दो देखो इनर ऑर्बिटल पार्टिसिपेट कर रहा है, डी आपका अंदर वाला काम है, बाहर का तो आपने कुछ लिया नहीं है ना। तो चूंकि संकरण में एन माइनस वन डी, क्योंकि बच्चे एस और पी तुमने फोर उठाए थे और डी तुमने थ्री उठाया, चेक कर लो, फोर एस फोर पी और डी तुमने अंदर का उठाया थ्री डी है ना, ये एन है, ये एन है, तो ये एन माइनस वन है, ये सिखाया मैंने तुम्हें। तो बच्चा यदि संकरण में एन माइनस वन डी कक्षक नहीं, चूंकि संकरण में एन माइनस वन डी कक्षक भाग लेता है, ठीक है, अतः यह आंतरिक कक्षक संकुल है। ठीक है भाई, inner orbital complex, low spin complex, आंतरिक कक्षक संकुल। ठीक है, और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तो हम कहेंगे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो। तो फिर ये है प्रतिचुंबकीय, जैसा कि उसने पहले ही बोल दिया था, प्रतिचुंबकीय क्यों है समझाओ, तो हम कहेंगे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो दिखा नहीं हमें, तो भाई अगर मुझे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं दिखा तो प्रतिचुंबकीय होना है, रंगहीन होना है। और डी एस पी टू संकरण है बच्चे, तो डी एस पी टू में मैंने पहले ही बताया ज्यामिति क्या होगी, तो हम कहेंगे वर्गाकार समतलीय। अब वीबीटी ने कैसे बताया वर्गाकार समतलीय, तो प्रॉब्लम क्या है, वीबीटी ने कहा कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, मतलब अब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो एक ही सिचुएशन है जब डी अंदर वाला भाग ले, और अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता बच्चे, मान लो कहता नहीं अयुग्मित इलेक्ट्रॉन तो है रंगीन है, तो फिर तुम्हारे पास कंडीशन क्या होती है, इसको छोड़ दो, आगे वाले कक्षक को पार्टिसिपेट कराओ, तो संकरण एस पी थ्री होता है ना। तो वीबीटी पहले ही आपको जवाब दे देता है कि भाई डायामैग्नेटिक है, प्रतिचुंबकीय है या पैरामैग्नेटिक है, अनुचुंबकीय है। अब तुम जवाब दे दो। ठीक है, तो बच्चा अगर आपका संकुल जो है वो वर्गाकार समतलीय ज्यामिति रखता है, है ना। तो ऐसे बनाऊं, अगर डी एस पी टू संकरण रखता है तो ज्यामिति हो गई वर्गाकार समतली, ठीक है। तो ये आया हमारे पास एक साइनाइड, ये साइनाइड नंबर दो, ये साइनाइड तीन और एक और साइनाइड, ठीक है, चार। क्लियर। और मैग्नेटिक मोमेंट भी सिखाऊंगी आपको मैं, है ना। आगे आएगा कि चुंबकीय आघूर्ण की गणना करो। तो बच्चे चुंबकीय आघूर्ण का ये फॉर्मूला रहेगा root N N plus two. लेकिन फिलहाल जो तुमने दो एग्जाम्पल किए वहां एन जीरो है तो म्यू जीरो है। म्यू है चुंबकीय आघूर्ण, एन है अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या। फिलहाल जीरो जीरो था तो मैंने क्या बताऊं, है ना, तो इसलिए मैंने बताया नहीं तुम्हें। लेकिन वीबीटी पे हमारे पास पाँच छः छः एग्जाम्पल और है जो हमें करने हैं, ठीक है। तो पाँच से छः एग्जाम्पल और क्लियर कराऊंगी, बताऊंगी, तो तुम्हारी वीबीटी एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अब मिलूंगी मैं तुम्हें अगली क्लास में, जहां हम वीबीटी के और एग्जाम्पल्स को डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट टाइम के लिए take care and good bye.